हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको समेरिटन गर्ल ये 2004 की ड्रामा कॉरियन मूवी एक्स्प्रिन करने वाला हूँ इस मूवी में दो फ्रेंड्स को यूरोप जाना होता है इस मूवी के डारेक्टर कीम की दूख है यानि के बहुत ही बढ़िया मूवी है ये मूवी अच्छे मैसेश के साथ अच्छे लेसंस हमें सिखा कर जाती है तो चलिए शुरू करते है विस्टार्ट होती है और हमें दो फ्रेंट्स देखती है जो इंटरनेट कैफे पर चाटिंग कर रही होती है ये दोनों जो है, यहांए मेन कारेक्टर है इसमें से एक का नाम है जेजंग और दुसरी का नाम यूजिन यहाँ पर जे यंग अपने future clients से बात करी होती है यह इसके साथ सोने वाली है तो पैसे वेगरा यह सब decide करते है Eugene और जे यंग यह दोनों अच्छी friends होती है इन दोनों को मिल कर Europe जाना होता है इसके लिए इने पैसे चाहिए होते है इस वज़े से जे यंग प्रोस्ट्यूशन में जा रही होती है यह खुदी online client ढून लेती है Eugene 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 को मदद करती है उसका make-up वेगरा कर दे रही होती है Eugene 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 से कहती है कि इंडिया में एक प्रोस्ट्यूट थी जिसका नाम वसुमित्रा था जब भी कोई आदमी उसके पास जाता था तो बुद्ध पे वो बिलीव करने लग जाता था उनका वो शिश्य बन जाता था और बुद्ध इजम के जो भी सब खैल है उनसे वो जीने लग जाता था जैयंग केती है कि वो उसे इतना प्यार देती थी कि अब उसे गौड पर बिली होने लग जाता था जैयंग को भी यूजिन इसी नाम से पुकारे इससा लग रहा होता है जैयंग को भी वसुमित्रा की तरह ही बनना है एक जगा पर जाकर ये दोनों क्लायंट के वेट करती है फिर जैयंग का क्लायंट आता है और ये दोनों होटेल में चले जाते है यूजिन का पास एक डायरी होती है इसमें क्लायन के नाम नंबर होते है और इनके पास अब कितने पैसे आ चुके है इस सब का हिसाब होता है जैंग अपने क्लाइन के पास जाती है और यूजिन को अगली बिल्डिंग से वेव करती है थोड़ी देर माद यूजिन को दिखता है कि पुलिस आ चुके है जैंग को भी पता चल जाता है कि उसकी बिल्डिंग पर रेट पड़ी है तो एक्जिट से वो निकल कर नीचे आ जाती है पुलिस भी इन दोनों के पीछे भागते है पर ये भागते भागते बहुत आगे बहुत जाते है इन्हें हो पकड़ने पाते है इसके बाद ये पार्क में आते है और डिसकस कर रहे होते है कि अब इनके पास कितने पैसे है ये कैलकुलेट करते है कि एक काई प्लेंट दीकिट के पैसे इनके पास है जेयंग कहती है अगर मैं उसे बात नहीं करूँगी तो मैं सही से connection नहीं बना पाऊंगी मैं इस सिर्फ पैसो के लिए कर रही हूँ ऐसा मुझे लगेगा जो भी टाइम जेयंग अमने client के साथ गुजारती है उसमें उसे real connection ढूणना होता है हमने देखा है कि उसे वसुमित्रा की तरह ही बनना होता है यूजिन फिर जेयंग को बात्रूम में लेकर जाती है उसे साफ करती है जेयंग कहती कि अब बस हो गया यूजिन कहती कि वो बहुत ही घटी आदमी है तो मैं सही से मुझे साफ करना है यूजिन को बुरा लग रहा होता है कि उसकी वज़े से यह सब जयों को करना पड़ रहा है जयों कहीती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मुझे भी करने में मज़ा आ रहा है इसलिए मैं कर रही हूँ इसके बाद हम देखते हैं कि दोनों पाक में जाते हैं कुमते फिरते मज़ा करते हैं यूजिन अपने फादर के साथ अकेली रहती है सुबा जब वो उड़ती है तो उसके फादर उसके लिए ब्रेकफास्ट अगरा बना कर लाते हैं यूजिन को उठाने के लिए music लगाते है उसके headphone उसके कान में लगा देते है यूजिन से उसके फादर बहुत ही प्यार करते है यूजिन की मदर पहले ही गुजर गई है फादर यूजिन को जब school में छोडने के लिए जाते है तो पूरे world में इसे अलग-अलग stories उसे सुनाते है यूजिन इतना ध्यान नहीं देती फिर भी सुनाते है इस बार यूजिन और जैंग मिलती है तो यूजिन कहती है कि मुझे बहुत ही अलग लग रहा है जैंग कहती है कि इस बार उससे तुम बात मत करना यह जगा पर clients मिलते है और जैंग उसके साथ गाड़ी में intimate हो जा कहती है कि ये हमें लबगी ले कर जाना जाता है, तुम पर लाइन मत मरो, इस क्लाइट को यहां से भगा देती है, जैंग फिर यूजिन से कहती है कि तुमने ऐसा क्यों किया व एक अयूजिसियन था, वो उसने तो हमारे साथ क्या क्या किया होगा जैंग के दी कि ऐसा कुछ भी नहीं था वो बहुत यह अच्छा आदमी था मुझे कमफरटेबल महसूस कराने के लिए उसने मेरे लिए गाना भी गाया था यूजिन को बहुत ही बुरा लगता है तो जैंग समझ आती है जैंग के दी इक दूसरे को किस करती है यह हमें दिखता है यह दोनों स्कूल के बाद एक शॉप में जाते है वह एक मशिन होता है जिसमें अपनी फोटो निकाल सकते है यहाँ पर यह दोनों इंडियन्स की तरह कपड़े पहन कर फोटो निकालना जाती है और यह फोटो निकालती भी है एक्चुल में पठानी लग रहा है पर ठीक है। इसके बाद हम फिर से देखते हैं कि जेयंग फिर से एक लाइन की साथ है। ये बिल्डिंग में है और यूजिन उस पर नजर रख रही है। अचानक से यहाँ पुलिस आ जाते हैं पर इस बिल्ड नई में अब एसकेप करने के लिए कोई भी रास्ता नहीं होता। जेयंग के रूम में पुलिस पोच जाते हैं पर जेयंग को पगड़ा नहीं जाना होता। यह खिड़के के ऊपर खड़ी हो जाती है, पुलिस उसे कहती है, इपलीस ऐसा मत करो, यूजिन भी भाहा से चिलाती है, इपलीस अंदर चली जाओ, पर जेयंग किसी की भी नहीं सुनती, वो भाहा से जम कर देती है, जेयंग के सर पर बहुत बड़ी चोट आ जाती है, पर फ यूजिन शावर में जाती है, और सब ब्लड व면ख पोश ती है, इस शावर में ही रोने लग जाती है, वो अपने आपको ही ब्लेम कर रही है, यह जब जेयंग के पास आती है, तो जेयंग अब जरा होश में है और उसकी टीट्मेंट हो चुकी है, जेयंग यूजिन से कहती कि प्लीज मेरे klient को बुला दो, जो musician था, जिसने उसे अच्छे से treat किया था, इसे मरने से पहले उसे मिलना है Eugene पर musician को call लगाती है, उसे कहती है कि प्लीज यहाँ आजाओ, जेंग के साथ क्या हुआ है यह सब उसे पता दी है पर यह musician आज काम कर रहा होता है तो इससे मिलने नहीं वाला होता जेंग कहती कि प्लीज तुम्हारा पता मुझे तो मैं वहा हूँगी वहाँ उसे मिलने के लिए जाती है उसे convince करना चाती है पर यह मानता नहीं यूजिन नी musician की insult की थी इसी वज़े से अब यह इससे बात नहीं करना चाता यूजिन को मालूम है कि यह musician उसे चाहता था इसी वज़े से अब अपने आपको वह उसे सोब देती है यह दोनों intimate हो जाते है और इसके बाद यह देयंग के पास जाने वाले होते है यह hospital पहुचते है पर इने देर हो चुकी होती है देयंग मर गई होती है मरने के बाद भी इसके चेहरे पर smile ही होत है और हमना माइन यह चेंज कर लेती है इसे लगता है कि जैंग ने यह सब पैसे लिए है अगर यह बैसे उसके client को फिर से वापस कर देगी तो यह prostitution नहीं माना जाएगा जैंग सचमुच में इन सब लोगों से connection मनाना चाहती थी अगर उसने यह कर दिया तो उसे शान्दी लग सकती है यूजिन अपने आपको यह ब्लेम करती है तो उसे लगता है कि यह करना सही हो सकता है यह मोटल में जाती है और client को बुलाती है client जब इसके साथ intimate हो जाता है तो बहुत ही खुश होता है इस client को यह जैंग की तरह ही लगती है यह कहती है कि जैंग मर चुकी है औ मैं भी thankful हूँ कि कहता है मैं मर नहीं जाता तब तक में तुम्हें याद रखूंगा यूजिन के father जो होते है यह police होते है यूजिन जिस hotel में होती है उसके opposite hotel में ही उसके father आते है वह एक murder हो जुका होता है इसके father जब खिड़की से देखते है तो यूजिन एक client के साथ होती है इन्हें इस पर balloon नहीं हो पाता है यह hotel के भार बैठते है और इन पर नजर रखते है यूजिन वह से चली जाती है और उसका जो client था इसका पीछा उसके father करते है इस client को रस्ते में रोक लेते है फादर कहते है कि अब मैं तुमसे कुछ questions पूछूंगा अगर तुमने इसे बोलने ही रहा होता तो father इसे बहुत मारते है एक client कहते है कि तुम हो कौन फादर कहते यह तुम्हें नहीं पता कि मैं कौन हो सकता हूं एक client फिर अंदाजा कर लेता है और वहां से चला जाता है रात में हमने दिखता है कि father Eugene के रूम में आये हुए होते है और उसे father कहते है कि तुम सुनती कहाओ यह कह दिये मैं सुनती हूँ प्रीज मुझे सुनाओ यह father कहते है कि तीन friends थी वो forest में गई तो उन्हें मदर मेरी दीखी थी उनके light में इन लड़कियों को दुनिया का अंद दिखा यह उनके लिए बहुत ही shocking था जब इसके बाद वो बेहो अच्छा plot point है आज father अपने job पर नहीं जाने वाले होते है यह school के बाहरी खड़े होते है और Eugene कहा जा रही है इस पर वो नजर रख रहे होते है यूजिन एक model पर जाती है और हमने client का wait करती है उसके father बाहरी खड़े होते है और सब लोगों को पूछ रहे होते क्या तुम model म होता है एक आदमी उन्हें मिल भी जाता है तो यह कहते है कि मेरे साथ तुम बेठो उसे drinks देते है फादर इस client से कहते है कि अब तुम यहाँ से चले जाओ यह आदमी भी समझ जाता है कि कुछ dangerous से और वहाँ से निकल जाता है रात में father अपने friend के साथ एक hotel में आये हुई हो इसकी complaint उनके पास करती है यह लड़के कहते है कि एक pervert है उसे वहाँ से निकल जाने के लिए कि लिए यह police officer ही है तो इन सब लड़कों को सबक सिखाना चाता है फादर अपने partner को रोकना चाता है पर यह partner रोकने नहीं वाला होता इसे slap करता है यह partner कहता है कि आज तुम उठाते है और गाड़ी का काश फोड़ते है यूजिन और client दोनों डर जाते है और वहाँ से निकल जाते है इस client का पीछा फादर करते है और नेकस दिन उससे मिलते है यह उससे cigarette मांगते है और कहते है कि तुम्हें आगे तक lift दे सकता हो याद में कहते है कि मैं यही रहता ह कोई जरूरत नहीं है यह आदमी चलने लग जाता है तो फिर भी इसका पीछा फादर करते है यह आदमी डर जाता है इनके पास आता है और जान जाता है कि यूजिन के फादर होंगे एक client कहते है कि मैं बहुत ही sorry हूँ यह जो client है फादर से भी ज़्यादा इसकी age है इसकी building भी होती है जो यूजिन के ही age की होती है फादर इसे मारने लग जाता है family कहती है तुम इसे क्यों मार रहे हो फादर कहता है कि आपने बेटी की उम्रे की लड़की के साथ तुम्हें सब कर रहे थे क्या तुम्हें कोई शरम नहीं आई इसके बाद फादर यहाँ से निकल ज साथ होती है उसके फादर उसका पीछा करे होते है इस बार ट्राफिक में फादर फस जाते है यूजिन आगी चली जाती है जिस आदमी के वज़े से ट्राफिक हुई होती है फादर इसे बहुत मारते है यूजिन जहाँ पर गई होती है वहाँ जब फादर पहुचते तो अ आगे चलकर उसके पास जो डायरी थी वो फेक देती है अब जेहंग के सब क्लाइंट्स को उसने पैसे दी दिये है यूजिन जब घर वापस आती है तो उसके फादर सब उसका फूड वेगरा पैक करे होते हैं फादर के थे हैं कि मदर के ग्रेव को हम विजिट करकर आते हैं म कार में मांडर उतरते उतरते एक जगा एक कार ठकरा जाती है और दस जाती है फादर बहुत को जिश करते हैं इस कार को निकालने केलिए पर निकालने पाते यह, ठक और यहीजिक हो जाते है यूजिन बाहर निकलती हैं सब पत् inteiro विगरा चाक कि हहां लगाती है गाड़ी अ स्टोरी सुना थे अधी रात हो जाती Kabul फादर देखते हैं योजिन के पास नहीं है योजिन महार बेटी हुई होती है और वो रो रही होती है उसने जो सब किया है इसके फादर को पता है ये उससे मालूम है ये दोनों घर जाते वक्त एक शौप पर रुखते है फादर अंदर होते है तो यूजिन गाड़ी की स्टीरिंग देखने लग जाती है गाड़ी चलाते कैसे है यह उसे बहुत ग्यूरेसिटी होती है फादर आते है तो कहीते है कि तुम आप गाड़ी चलाओ तुमें कर सकती हो यूजिन डर रही होती है यूजिन रस्ते में सो जाती है तो फादर उसे एक रिवर के बास लेकर आते है यहाँ पर आकर वो पुलिस को कॉल कर देते है इन्होंने मर्डर किया है यह उन्होंने कनफेस कर दिया है यूजिन जब उठती है तो उसके फादर उसे कहीं नहीं दिखते है यूजिन जब आगे जाते है तो उसके फादर उसे पीछे से आकर मार देते है और वही गार देते है यह जो सब है यह उसका सबना ही था यह जब सचोच में उठती है तो उसके फादर ने एक way create किया होता है यहाँ पत्थर होते हैं इनसे फादर ने एक वे बनाया होता है इस वे से यूजिन को गाड़ी चलाने की प्रैक्टिस हो देते है यूजिन स्लोली स्लोली ये सब कुछ सीख जाती है फादर केते हैं कि अब तुम अपने आप चलाओ अब मैं तुम्हें हैप नहीं करने वाला इसके बाद पुलिस की गाड़ी वहा जाती है और फादर को लेकर चली जाती है यूजिन को खुद से ये गाड़ी से अब घर जाना पड़ेगा मूवी के बीच में फादर ने यूजिन को स्टोरी सुनाए थी जिसमें लड़कियों को लगा था कि सब कुछ तबाह हो गया है और वैसा कुछ भी नहीं हुआ था फादर ने यूजिन से पुछा था क्या तुम मिराकल पर बिलीव करती हो फादर कभी भी यूजिन को मारने वाले नहीं थे यूजिन सिफ रस्ते से भटक गई थी यूने मालूम था उन्हें confidence था यूजिन में अपने life के साथ कुछ अच्छा करना चाहती है कुछ सीखना चाहती है यूजिन के डायरी फादर को मिली थी और ने सब कुछ पता चल गया था जब वो इस रिवर के पास आये तो थोटा सा रस्ता फादर ने उसे बना कर दिया पैरन्स हमारे लिए हमेशा सही ही चाहते है थोटा सा रस्ता हमें हो देते हैं पर इसके बाद गिर समल कर इस रस्ते पर चलना यह हमारे डिसीजन होता है मुवी के लास्ट में यूजिन गाड़ी अटक अटक कर थोड़ा ट्रायल और एरर के साथ यह आगे बढ़ती जाती है यह थोड़ी दलदल में भी फ़र्ज जाती है वर हमें पता है कि यहां से वो निकल पाएगी यह मुवी यही एंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवी लेकर आधा रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दबाना में मत भूलिए वेशे में लेंगे और यह नहीं मुवी साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखें